Hello everyone, welcome you all to Cognizance IAS. देखिए, इस सीरीज़ में हम लोग हिस्ट्री ऑफ झारखंड को डिस्कस कर रहे हैं, जिसका सोर्स है Cognizance IAS का मेंस नोट्स। तो जिन लोगों ने नोट्स को ले लिया है वो उसको फॉलो करेंगे। साथ में यहाँ पे हम लोग सीखेंगे कि आंसर राइटिंग को करते कैसे हैं। तो मेनली हमारा फोकस होगा आंसर राइटिंग को सीखना। देखिए, इस नोट्स में आपको history of Jharkhand, geography of Jharkhand, economy of Jharkhand and agriculture science of Jharkhand with special reference of Jharkhand यहाँ पे आपको मिलेगा।
आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Adi Dharma, that is Sarna cult of Jharkhand tribes. देखिए, जो झारखंड मेंस का नोट्स है इसमें स्पेसिफिकली आपको, अ, पेपर थ्री के लिए जो ज्योग्राफी और हिस्ट्री का पार्ट है वो कवर कराया गया है, साथ में, अ, एग्रीकल्चर साइंस जो झारखंड का है वो कवर है, और जो इकोनॉमिक्स है झारखंड का वो भी कवर किया हुआ है। तो यहाँ पे इस बुक में मैं आपको, अ, सारा कंटेंट आपके पास है अवेलेबल, आपने परचेज़ किया होगा तो आपके पास होगा, आपको ये भी पता होगा क्या क्या कंटेंट है, क्या क्या नहीं है, क्या क्या ऐड करना है। तो ये सारा कुछ आपको इस बुक में या इस नोट्स में मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे मेरा मेन मकसद बस यही है कि मैं आपको ये बताऊँ कि आंसर राइटिंग कैसे करना है। जैसे कि मान लेते हैं मेंस का एग्ज़ाम आपको लिखना है, तो मेंस के एग्ज़ाम में आपका मेन, अ, टॉपिक जो होगा या फिर जो भी क्वेश्चन आएगा उसको आप डायरेक्टली उसमें फैक्ट्स को नहीं डाल सकते, ना ही कॉन्सेप्ट को डायरेक्टली डाल सकते। उसका एक स्ट्रक्चर होगा कि पहले इंट्रोडक्शन में आपको क्या लिखना है, आपको बॉडी पार्ट्स में क्या लिखना है, आपको फिर उसके कंक्लूजन पार्ट में क्या लिखना है। तो हम लोग इसी को समझने की कोशिश करेंगे। अगर हम लोग Adi Dharma की बात करें तो इसमें आपको कौन-कौन सा क्वेश्चन मिल सकता है। फर्स्ट जो आपका क्वेश्चन होगा, what is Sarna cult, discuss the cultural distinctiveness of Adi Dharma that is Sarna cult. यानी कि आपको बताना है कि सरना धर्म क्या है, आदि धर्म, अ, जो कि सरना संस्कृति है, इसके सांस्कृतिक विशिष्टताओं या विशिष्टता पर चर्चा करें। तो ये आपका एक तरह का क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है इस टॉपिक से। इसके अलावा एक और क्वेश्चन अगर आप देखें तो और किस तरह का क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है, ये हो सकता है discuss the cultural features of Sarna cult that is Adi Dharma, और discuss the cultural distinctiveness of Adi Dharma that is Sarna cult. तो इन ऐसा ही आपको इस टॉपिक से क्वेश्चंस देखने को मिल सकता है। तो आपको पता है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन होगा वो कितने मार्क्स का होगा, वो होगा फोर्टी मार्क्स का। तो जो फोर्टी मार्क्स का क्वेश्चन होगा इसमें आपको वो सारा कुछ लिख देना है जो भी आप सरना कल्ट के बारे में जानते हैं, लेकिन ये एक फ्लो में होना चाहिए, यानी कि एक वेल मैनर्ड हम लोग इस तरीके से आंसर को सजाएँगे कि जो जहाँ पे आपको एवरेज मार्क्स मिल सकता था वहाँ पे आपको एक दो नंबर एक्स्ट्रा ही मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग लगभग कोशिश करेंगे ट्वेंटी फाइव या इसके आसपास के मार्क्स को गेन करने की, ताकि आपका एक अच्छा खासा मेंस में स्कोर हो चु-, हो सके। तो देखिए यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले आपको क्या डालना पड़ेगा, इंट्रोडक्शन डालना होगा एक कोटेशन के साथ। अगर आप कोटेशन डाल देते हैं इंट्रोडक्शन में तो ये आपके आंसर को बहुत अच्छे तरीके से ब्यूटीफाई करेगा।
देखिए कोटेशन का क्या मतलब होता है, मान लेते हैं एग्जामिनर के पास आप तो नहीं जा रहे हैं ना, आपकी आंसर बुकलेट जा रही है। तो ये जो आंसर बुकलेट है इसमें एग्जामिनर को नहीं पता है कि आप कितने पढ़ने में तेज़ है, कितने कमज़ोर हैं। उसके पास बस वो कॉपी है, वो आंसर है, उसके हिसाब से उसको मार्क्स देना है। तो इंट्रोडक्शन में जो कोटेशन हो जाएगा, कोटेशन देखने से उसके अंदर इंटरेस्ट जागेगा कि ये थोड़ा डिफरेंट कॉपी है, वो उसे रीड करेगा। रीड करने के बाद आपके बॉडी पार्ट को भी रीड करेगा जिसमें आपने फैक्ट्स और अच्छे से सब कुछ डाला होगा। एक सिंपल ही मान लेते हैं आप चार चार लाइन के पैराग्राफ में लिखते जाते हैं तो एक स्टोरी फॉर्म हो जाएगा। उस स्टोरी को पढ़ने से अच्छा है कि एग्जामिनर क्या करेगा, एक कोटेशन को देखेगा, आपने अगर पॉइंट वाइज लिखा है उसको देख सकता है, और अगर एक फ्लो में आंसर होगा तो वो पूरे आंसर को पढ़ के आपको फाइनली कंक्लूजन के बाद अच्छे मार्क्स देगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोग बॉडी पार्ट को भी समझेंगे, पहले हम लोग इंट्रोडक्शन को देख लेते हैं। तो इंट्रोडक्शन आप किस तरह से लिख सकते हैं। इंट्रोडक्शन में आप सिंपली लिख सकते हैं कि Adi Dharma एक तरह का ट्राइबल रिलीजन है। Adi Dharma refers to the tribal religion of traditional religion of indigenous people. देखिए इंडिजीनियस पीपल मतलब या Adi Dharma आप बोल सकते हैं सबसे पुराने जो लोग हैं, पुराने लोगों का एक रिलीजन है Adi Dharma भारत में। इसके बाद आप ये लिख सकते हैं, एक कोटेशन डाल सकते हैं डायरेक्टली, और वो कोटेशन क्या होगा, उस कोटेशन में आप डाल सकते हैं रामदयाल मुंडा का कोटेशन। तो ये कोटेशन में उन्होंने कहा है कि Adi Dharma is a strategy to continue the stories of Adivasi existence. यहाँ पे जो Adi Dharma है एक तरह का स्ट्रैटेजी है आदिवासी एग्जिस्टेंस को डील करने का। तो आप इस कोटेशन को ऐसे लिख सकते हैं, जस्ट आपने इन्वर्टेड कॉमा दिया दो, यहाँ पे आपने लिख दिया Adi Dharma is strategy to continue the stories of Adivasi existence, inverted comma close करके आप यहाँ पे लिख देंगे बाय रामदयाल मुंडा। तो देखिए इस तरह का अगर आप फॉर्म कर देते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट में, ये आपके आंसर को बाकी सबसे डिफरेंट बनाएगा। इसके बाद हम लोग चलेंगे तो इनके, इनका एक जो बुक है ये पब्लिश हुआ था फिफ्टीन नवंबर टू थाउजेंड को। तो उन्होंने इसमें मतलब जो बुक है उसमें बताया था Adi Dharma के बारे में। तो ये जो एक और इनका बुक था आदिवासी अस्तित्व और झारखंडी अस्मिता का सवाल, पब्लिश हुआ था दो हज़ार दो में। सबसे पहले इन्होंने यहीं पे Adi Dharma को एक्सप्लेन किया था। चलिए यहाँ तक देख लेते हैं, ये हमारे इंट्रोडक्शन का पार्ट हो जाएगा। आप ये सब फैक्ट्स को लिख देंगे, कम से कम चालीस वर्ड का आपका इंट्रोडक्शन हो जाएगा विथ दिस कोटेशन। नेक्स्ट अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे और भी आपके पास फैक्ट्स पड़ा हुआ है, आप इनमें से कुछ को भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का जो आंसर होगा, अब हम लोग बॉडी पार्ट की जब जाएँगे तो बॉडी पार्ट में क्या हो जाएगा, सबसे पहले हो जाएगा फैक्ट्स अबाउट SARNA Cult. तो ये जो फैक्ट्स है SARNA Cult का, इसमें क्या है, एनिमिज्म को आपको लिखना है, इन्वायरमेंटल कंसर्न है, क्योंकि ये सब कुछ किससे जुड़ा हुआ है, SARNA Cult से। तो SARNA Cult से जुड़े हुए कुछ चीज़ों को हम लोग यहाँ पे मेंशन करेंगे, जैसे सरना कोड हो गया और वर्शिप कैसे होता है SARNA Cult का। अब वर्शिप होता है वहाँ पे इन लोगों का कुछ कुछ रिचुअल्स होता है वर्शिप करते समय, तो वर्शिप्स का जो रिट्स होता है या जो रिचुअल्स होता है उसको हम लोग देखेंगे। अब इस रिचुअल्स को किस किस फेस्टिवल में यूज़ किया जाता है, फिर हम लोग उस फेस्टिवल्स को मेंशन करेंगे। तो देखिए एक तरह का यहाँ पे आपको फ्लो देखने को मिलेगा।
हम लोग जब आंसर लिखेंगे तो। तो फिर सारे फेस्टिवल को लिख करके आप सरना कोड के साथ जो डिमांड किया गया है उसके साथ कंक्लूड करेंगे। तो अब चलिए हम लोग बॉडी पार्ट्स को देख लेते हैं। तो जो फैक्ट्स है सरना कल्ट के बारे में, जैसे कि फर्स्ट है आपका एनिमिज्म। तो एनिमिज्म में आप क्या लिखेंगे कि जो डिस्टिंक्टिवनेस है आ, हमारे इंडिजीनियस पीपल्स का या जो सरना कल्ट का, सरना कल्चर का, उसको देखते हुए ब्रिटिश कल्चर के टाइम पे क्या किया गया था, सरना को एक डिस्टिंक्ट इसको एनिमिज्म के अंदर रखा गया था। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो सेंसस है रिकॉर्ड, इसके बाद हम लोग ये आपका फर्स्ट हो जाएगा एनिमिज्म। एनिमिज्म के बाद आप इन्वायरमेंटल कंसर्न को लिखेंगे। इन्वायरमेंटल कंसर्न में आप क्या लिख सकते हैं कि जो जल जंगल ज़मीन है, जो कि इन्वायरमेंट का या इन्वायरमेंटल हेरिटेज जो है उसका कॉर्नर स्टोन है, यानी कि उसका हृदय है या फिर एक हेरिटेज है, इन्वायरमेंटल आइडेंटिटी है आदिवासी समूह का। तो ये जो जल जंगल ज़मीन है ये इन्वायरमेंट से जुड़ा हुआ है और इसको कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट करने का काम करता है ये हमारा जो सरना कल्ट है। तो आप इन्वायरमेंटल कंसर्न में इस फैक्ट को डाल सकते हैं पॉइंट लिख करके। इसके बाद जो भी हिंदी वाले स्टूडेंट है वो क्या करेंगे, अगर आपको चाहिए तो आप ये वाला कोटेशन अपने आंसर में यूज़ कर सकते हैं, जैसे इंग्लिश वाले अपने इस कोटेशंस को यूज़ कर सकते हैं, आदिवासी एग्जिस्टेंस वाला जो यहाँ पे आपको दिया हुआ है, और इंग्लिश में जो है यानी हिंदी में जो है वो इस कोटेशन को यूज़ कर सकते हैं। Adi Dharma की सबसे बड़ी विशेषता संभवतः ये है कि संस्थागत धार्मिक आवश्यकताओं के विपरीत धर्म में मनुष्यता और प्रकृति के संबंध पारस्परिक निर्भरता में निरूपित हुआ है, ना कि सृष्टि के ऊपर विजय पाने की भावना में। ये भी डॉक्टर रामदयाल मुंडा का ही कोटेशन है, तो आप इसको भी मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे सरना कोड के बारे में। तो जो ट्राइबल लीडर्स है इनका मानना है कि एक सेपरेट सरना कोड है था जो 1871 फर्स्ट जब आपका सेंसस हुआ था, जो लॉर्ड मायो के टाइम पे हुआ था 1871 में, उस सेंसस के टाइम से एक सरना कोड सेपरेट है सरना कल्ट के लोगों के लिए। यहाँ पे जो सरना कल्चर को फॉलो करने वाले लोग हैं उनका ये मानना है कि हम लोग सरना धर्म से बिलोंग करते हैं, ना कि हिंदू धर्म से। जबकि 1961 के बाद सरना कोड को डिसकंटिन्यू करने के बाद इनको हिंदू धर्म के अंदर रखा जाने लगा सेंसस में, लेकिन इनका जो अलग धर्म है उसको हम लोग बोलते हैं सरना रिलीजन। तो देखिए इसकी भी डिमांड की गई है, अभी हाल में ही झारखंड असेंबली में एक बिल पास करा करके सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजा गया था। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं इसको सरना कोड के बारे में मेंशन कर सकते हैं, और सरना कल्ट को मानने वाले जो जो फॉलोवर्स हैं उसमें आप मेंशन कर सकते हैं मुंडा, हो, भूमि, संथाल, कुरुख, ये सब इथनिक ग्रुप के लोग जो हैं वो फॉलोवर है सरना कल्ट के। इसके बाद आप सरना कल्ट वर्शिप के बारे में लिख सकते हैं कि सरना कल्ट का वर्शिप किस तरह से होता है। तो जो इसके फॉलोवर्स होते हैं वो क्या करते हैं, ट्री का प्रे करते हैं या फिर इन्वायरमेंट का के लिए प्रे करते हैं।
तो यहाँ पे आप सिंपली लिख सकते हैं सरना मीन्स ग्रूव। ग्रूव का मतलब होता है लगभग एक ही प्रकार का वृक्ष का समूह, यानी कि एक तरह का जहाँ पे पेड़ हो। यहाँ पे सिंपली हम लोग साल ट्री को लेते हैं, तो साल ट्री को आप जितना चाहें वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं अपने आंसर में, क्योंकि कहीं ना कहीं जो आपका सरना कल्ट का जो पूजा होता है वो साल ट्री के आसपास होता है। तो सरना ट्री है वो एक सैक्रेड होता है इस रिलीजन में, और इसको यहाँ पे हम लोग सारी धर्म एक वर्ड है वो भी सरना कल्ट से ही इमर्ज हुआ है। यहाँ पे जो जल जंगल ज़मीन है इसको होली चीज़ माना जाता है, यानी कि एक पवित्र चीज़ माना जाता है इसको। इसके फॉलोवर्स जो है वो जल जंगल ज़मीन का प्रे करते हैं। आपको ये भी मालूम होगा कि झारखंड में जितने भी आंदोलन हुए हैं सबका बेस यही था, पानी, जंगल, जहाँ पे कि आपके दीकू लोग इंटरवेन कर रहे थे, जिसको हम लोग बाहरी आउटसाइडर्स बोलते हैं, और ज़मीन जिस पे ज़मींदार लोग कब्जा कर रहे थे। तो यहाँ पे देखिए जो जल जंगल ज़मीन है ये एक कॉर्नर स्टोन है, इन्वायरमेंटल कंसर्न है, और ये लोग इन्वायरमेंट की पूजा करते हैं। तो सर, सरना कल्ट का बिलीव ये है कि एक गांव खूट होते हैं जो पूरे गांव की, गांव को प्रोटेक्ट करते हैं। तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कि विलेज की पूजा की जाती है, जिनको ये लोग गांव खूट कहते हैं। गांव खूट या ग्राम देवती या धर्मेश, मारंग बोरू, सिंह बोंगा, ये सब इनका नाम है। इनको बहुत अलग अलग ट्राइब अलग अलग नाम से जानते हैं, लेकिन सबका मेन यही कॉन्सेप्ट है। सरना कल्ट को जो भी फॉलो करते हैं, जितने भी ट्राइबल रिलीजन के ग्रुप जो इसको फॉलो करते हैं, उनका सबका यही मानना है कि एक विलेज प्रोटेक्टर होते हैं जो हमारे विलेज को प्रोटेक्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पे धरती की पूजा की बात की जाती है। इस धरती की पूजा में एक देवी का नाम आता है जिनका नाम है चलपचाओ देवी या धरती आयो। तो आप इस नाम को भी मेंशन करेंगे सरना कल्ट वर्शिप में। देखिए ये सब जो है, एक मिनट, ये जो सारा पॉइंट दिया हुआ है सरना वर्शिप इन सरना कल्ट, तो इसके अंदर आपको मेंशन करना है, सरना कोड के अंदर कोड के चीज़ों को मेंशन करना है, तो हर एक चीज़ का पॉइंट दे करके मेंशन करना है। तो इसके बाद हम लोग वर्शिप जब हो जाएगा हमारा वर्शिप कैसा कैसा होता है, इसके बाद हम लोग रिट्स के ऊपर आएंगे। तो यहाँ पे देखिए रिट्स जो होता है, रिट्स में हम लोग देखेंगे कि रिट्स करने के लिए, या रिट्स जो होता है सरना कल्ट का, इसमें आप ऐसा लिख सकते हैं, रिट्स में आप कुछ एरो दे करके मेंशन कर सकते हैं। तो फर्स्ट आप लिख सकते हैं जो वर्शिप सेरेमनी होता है वो पूरा का पूरा होल विलेज मनाता है। तो पूरा का पूरा विलेज वर्शिप सेरेमनी को मनाता है। यहाँ पे एक्टिव पार्टिसिपेशन किसका होता है, प्रिस्ट का। प्रिस्ट को हम लोग और क्या कहते हैं, प्रिस्ट को हम लोग कहते हैं पाहन, पाहन कहते हैं, या फिर आपके विलेज को हम लोग पाहन कहते हैं, और इनके असिस्टेंट को हम लोग बोलते हैं नाइकी। तो नाइके और पाहन मिल करके यहाँ पे एक्टिव पार्टिसिपेशन करते हैं, पूजा करते हैं। और जहाँ पे पूजा करते हैं इस प्लेस का नाम होता है ग्राम थान, जाहिर थान या जाहिर घर। तो ये उस जगह का नाम होता है। इसके बाद जो पेड़ होता है, मेन टिपिकली किस किस पेड़ का पूजा होता है, साल, महुआ, नीम एंड बनियान। तो देखिए यहाँ पे इन सारे पेड़ों का पूजा होता है। इसके अलावा यहाँ पे प्योरिटी को बहुत अच्छे से स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाता है। और साथ में हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट सबसे लास्ट का पॉइंट क्या मेंशन करेंगे कि जो मेन फेस्टिवल है सरना कल्ट का वो है कर्मा या क्रम, सोहराई और सरहुल। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको एक एक करके मेंशन करेंगे। तो आप इसके पहले भी ये मेंशन कर सकते हैं कि हम लोग आ, साल के फ्लावर्स का पूजा करते हैं, हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है, जो भी रिट्स होता है इसमें। इसके बाद आप ये करके सारे फेस्टिवल को यहाँ पे मेंशन करेंगे। तो जो फेस्टिवल होगा इसको सेलिब्रेट किया जाता है स्प्रिंग सीज़न में। जो सरहुल फेस्टिवल है ये आपका स्प्रिंग सीज़न में मनाया जाता है और जब साल के फ्लावर इमर्ज होते हैं ब्रांचेज में तब। तो जो साल फ्लावर है इसको तोड़ करके फिर विलेज डिटी का पूजा किया जाता है और विलेज जो पाहन होते हैं वो कपल ऑफ डेज़ का फास्ट रखते हैं इस फेस्टिवल में। ये लोग क्या करते हैं, नॉर्मली थ्री अर्थन पॉट लेते हैं, यानी कि तीन मिट्टी का घड़ा लेते हैं और इस अर्थन पॉट में पानी भरा जाता है। तो ये आपका तीन होता है। तीन अर्थन पॉट को लेकर के इसमें पानी भर करके नोटिस किया जाता है। आप साल का जो पेड़ है उसके सामने रख दिया जाता है और नोटिस किया जाता है कि जो पानी है वो कम हुआ या फिर पानी उतना का उतना ही है। तो जो सरना स्थल में जो तीन घड़ा रखा जाता है उसको रात भर छोड़ दिया जाता है और फिर पानी को नोटिस किया जाता है। अगर उसका जो जल है या उसका जो पानी है वो थोड़ा अगर नीचे हुआ, इसका मतलब ये माना जाता है कि फमाइन आने वाला है या लेस रेन होने वाला है। अगर पानी उतना का उतना रहा, इसका मतलब होता है कि जो रेन होगा वो गुड होगा, अच्छी बारिश होगी और अच्छी बारिश का मतलब होता है अच्छा फसल होना। तो ये जो पूजा होता है ये पूरा का पूरा आपका जेठ महीना में मनाया जाता है, फागुन के बाद। तो यहाँ पे आपका लिखा हुआ है फागुन के बाद जो चैत्र आता है उसके बाद जेठ मंथ तक इसको मनाया जाता है। इसको मनाने वाले ट्राइबल्स पीपल होते हैं उरांव, मुंडा और हो ट्राइब। और इसमें और क्या किया जाता है पूजा के समय में, जो पाहन होते हैं वो यंग रोस्टर को लाते हैं जो डिफरेंट कलर के होते हैं और भगवान को चढ़ाते हैं। और जो सखुआ फ्लावर होता है उसका लीफ होता है, अरवा चावल के साथ हड़िया और हेंस को चढ़ाया जाता है। और पहले दिन क्या जा क्या किया जाता है, अरवा राइस को बनाया जाता है और सरना जो पेपर मतलब पेड़ है आपका साल वृक्ष या साल ट्री उसके सामने चढ़ाया जाता है और नेक्स्ट डे उसको आप एज अ प्रसाद ग्रहण करते हैं। और जो घड़ा होता है उसमें हड़िया को भरा जाता है। हड़िया सिंपली क्या एक होता है, एक तरह का पदार्थ होता है जो कि चावल ये सब चीज़ों से बना होता है। तो हड़िया जो बना होता है या फिर सरना को चढ़ा करके, यानी सरना प्लेस पे इसको चढ़ा करके इसको भी एज अ प्रसाद एक्सेप्ट किया जाता है। तो ये सब कुछ आपका होता है सरहुल फेस्टिवल में। तो सरहुल के बारे में आप खुद से भी जितना कुछ जानते हैं आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग देखेंगे कर्मा के बारे में, तो कर्मा जो भद्र मंथ होता है हिंदी का, उसका इलेवेंथ डे में मनाया जाता है। और यहाँ पे जो गांव होते हैं यहाँ पे कर्मा की पूजा की जाती है, जो यंग यूथ होता है या यूथफुलनेस का एक त्यौहार इसको माना जाता है। तो यहाँ पे जंगल से आप जो यूथ होते हैं वो जा कर के वुड लाते हैं, फ्रूट्स लाते हैं, फ्लावर्स लाते हैं और कर्मा गॉड की पूजा करते हैं अच्छे से। आप एक ग्रुप में एक डांस होता है पूरे रात में, तो सिंग एंड डांस चलता है यहाँ पे ग्रुप्स में। इसके अलावा आप लिख सकते हैं कि ये नॉर्मली अक्टूबर के मंथ में ही मनाया जाता है और यहाँ पे जो कर्मा फेस्टिवल होता है वो रिफ्लेक्ट करता है कि आदिवासी सोसाइटी में कितनी एकजुटता है या सॉलिडेरिटी है। तो यहाँ पे आप इस इन सबको मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा कर्मा के बारे में जो भी आप जानते हैं उसको मेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको मेंशन करना है सोहराई फेस्टिवल के बारे में। तो सोहराई फेस्टिवल क्या है, ये नॉर्मली जो भी दीपावली के बारे में आप जानते हैं उसको आप यहाँ पे मेंशन कर कर सकते हैं। अगर आपको सोहराई आप इससे रिलेट कर लीजिए दीपावली से, तो यहाँ पे क्या होता है दीपावली में और सोहराई में हम लोग अर्थन लैम्प को जलाते हैं, यानी कि मिट्टी के दियों को जलाते हैं घर में। कैटल सेड्स यानी कि जो आपका गाय का घर है यहाँ जहाँ पे कैटल बंधी रहती है उस जगह पे किचन में और गार्डन में, तो इन जगहों पे हम लोग मिट्टी के दिए को जलाते हैं। फिर नेक्स्ट डे क्या करते हैं, गाय की या जो भी आपके घर में लाइव स्टॉक है उसकी पूजा की जाती है। उन जानवरों को या फिर गाय भैंस आप जो भी बोल सकते हैं उनको नहला करके उनके ऊपर घी लगाया जाता है, तेल लगाया जाता है और उनको फूड दिया जाता है, फूड ऑफर किया जाता है जो राइस एंड वेजिटेबल का बना होता है। तो यहाँ पे देखिए Sohrai festival normally live stock जो भी है उनके वेलबींग के लिए किया जाता है। तो आप सोहराई फेस्टिवल को मेंशन करेंगे। ये कार्तिक और पौष नवंबर दिसंबर मंथ जो होता है आपका इंग्लिश का, उसमें मनाया जाता है। और आप सोहराई में एक और चीज़ मेंशन कर सकते हैं कि सोहराई एक तरह का आर्ट है जो हजारीबाग के रीजन में मनाया जाता है और इसको जीआई टैग मिला हुआ है, तो आप इसको भी मेंशन कर सकते हैं एक सिंपली सोहराई फेस्टिवल के बाद। एंड लास्टली आप कंक्लूड करेंगे। देखिए यहाँ तक हम लोग पहुँच चुके हैं, जस्ट अ सेकेंड, हम लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं। फेस्टिवल को हम लोगों ने मेंशन कर लिया। अब हम लोग को कंक्लूजन लिखना है। देखिए फेस्टिवल लिखने के बाद अब एक पैराग्राफ लिखेंगे, जो भी आपका फैक्ट्स छूट गया उसको आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे। तो जो भी फैक्ट छूटा छूटा है उसमें हम लोग जीआई टैग को मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग सरना का डिमांड को शॉर्ट में मेंशन कर सकते हैं कि डिमांड हो रहा है सरना कोड के लिए। और फाइनली हम लोग कंक्लूड करेंगे। कंक्लूड करने के लिए आप चाहे तो कोटेशंस का यूज़ कर सकते हैं या फिर यहाँ पे जिस तरह से कंक्लूड किया हुआ है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कंक्लूडन किस तरह किया हुआ है, recently Jharkhand assembly Passed a resolution on Sarna code for inclusion of separate religion. यहाँ पे सेपरेट रिलीजन के इंक्लूजन के लिए, यानी कि 2021 का जो सेंसस है उसमें सेपरेट रिलीजन को मानने के लिए, यानी कि सरना एक सेपरेट रिलीजन होगा, इसका, इसके लिए एक अलग कोड की डिमांड की गई है। और यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भेजा गया अप्रूवल के लिए। और तब तक क्या करेंगे, जो सरना प्रार्थना सभा है वो क्या करेंगे, पॉपुलेशन सर्वे करेंगे सरना ट्राइब्स का। तो यहाँ पे देखिए ये सब कुछ आपको मेंशन करके अच्छे से कंक्लूड कर लेना है। तो अगर यहाँ पे हम लोग आज ये टॉपिक ख़त्म होता है, इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नागपुरिया लैंग्वेज का इमरजेंस और सदान का कॉन्सेप्ट। तो इसको हम लोग नेक्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे। और साथ में जो भी लोग इस नोट्स को लेना चाहते हैं, ये पर्टिकुलर इस चैप्टर का नोट्स मैं अपलोड कर दूंगी Telegram Channel पे, लेकिन इस पूरे नोट्स को, इस पूरे बुक को जो भी परचेज़ करना चाहते हैं वो सिंपली इनमें से किसी भी नंबर पे Contact कर सकते हैं। साथ में आप यहाँ Telegram Channel पे जाके भी मैसेज कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.